हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, अक्सर मैं आपके सामने नई नई जानकारी लाता रहता हूं। कल जैसे हमारे माननीय सीएम साहब ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है कि अब मध्यप्रदेश के छात्रों को ही सरकारी नौकरी मिलेगी। इसमें क्या प्रावधान किए गए हैं और आगामी जो जॉब निकलने वाली है उस पर कैसे लागू किए जाएंगे और क्या-क्या कठिनाइयां हैं, वो सब इसमें आज दर्शाया गया है। तो ये आज का न्यूज़पेपर है दोस्तों, दैनिक भास्कर है, ग्वालियर से जो एडिशन निकलता है, बुधवार 19 अगस्त 2020। और ये पेज नंबर 1 पर ये आपका दिया गया है दोस्तों, तो इसके हम विश्लेषण कर रहे हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि जो आपकी पुरानी भर्ती, क्योंकि कल बहुत सारे कमेंट आ गए कि सर वर्ग 1 और वर्ग 2 पर लागू होगी कि नहीं होगी, तो संभवतः वर्ग 1 और वर्ग 2 आपकी 2018 की भर्ती है, वर्ग 3 आपकी अभी की भर्ती है जिसके फॉर्म फिल हो चुके हैं, अब एग्जाम होना है। तो संभवतः वर्ग 3 पर ये लागू ना हो, लेकिन वर्ग 1 और वर्ग 2 पर भी ये लागू नहीं होगी। आगामी जो आपके ए, कोई भी जॉब निकलती है उस पर ये प्रावधान लागू होगा दोस्तों, और वही इसमें भी दर्शाया गया है। आप ऊपर जैसे हेडलाइन देख रहे होंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि कानून लाएगी सरकार, इस वित्तीय वर्ष में 10,000 भर्ती संभव है। जो 10,000 भर्तियां निकलेंगी उस पर ये नियम लागू हो सकता है दोस्तों। अब इसमें लिखा है, हेडलाइंस आप देखें, अब मध्यप्रदेश के छात्रों को ही सरकारी नौकरी मिलेगी और इसमें विभिन्न राज्यों में जो प्रावधान किए गए हैं उसके बारे में बताया गया है। यहाँ से हम देख रहे हैं इसका विश्लेषण कि सरकारी नौकरी में अब मध्यप्रदेश के ही छात्र छात्राओं के लिया जाएगा। इस व्यवस्था को राज्य सरकार ने वैधानिक तरीके से लागू करेगी। श्री मुख्यमंत्री जी शिवराज सिंह चौहान ने मंगलवार को इसकी घोषणा कर दी है। अन्य राज्यों में प्रचलित प्रावधानों के अध्ययन के बाद, यानी कि अन्य राज्यों में क्या नियम बनाए गए हैं उनका अध्ययन किया गया है यहाँ पर, के बाद नियम बनाए जाएंगे, फिर इसे कैबिनेट में लिया जाएगा, यानी कि कैबिनेट में इसे लिया जाएगा और फिर इसकी मंजूरी दी जाएगी दोस्तों। ठीक है, अभी इसमें आगे देखें, अभी सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से तैयारी शुरू की गई है, किस स्तर की नौकरियां और कब से इसका लाभ मिलेगा, यानी कि इसका लाभ कब से मिलेगा ये भी डिसाइड अभी करना है। ये नियम बनाने के बाद तय होगा, अभी नियम बनेगा दोस्तों, उसके बाद यह तय किया जाएगा। मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्तियों पर यह लागू होगा या नहीं, इस पर भी बाद में निर्णय होगा, है ना। तो जो मध्यप्रदेश की लोक सेवा आयोग की भर्तियां होती है उस पर लागू होगा कि नहीं होगा, इसका भी निर्णय बाद में लिया जाएगा। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की परीक्षाओं को इसके दायरे में लिया जा सकता है। तो यहाँ पर एक संभावना बताइए कि पीएबी द्वारा जो भी परीक्षा निकाली जाती हैं उनके इस दायरे में रखा जा सकता है। बहरहाल इस फैसले का फायदा 15 से 20 लाख युवाओं को होगा जो इस समय रोजगार की दहलीज पर हैं।
चालू वित्तीय वर्ष में दस हजार भर्तियां संभावित है। तो अभी दस हजार भर्तियां और आनी है जिसमें ये संभावित है कि ये नियम लागू कर दिया जाएगा। अब इसमें आगे देखें दोस्तों, इस रास्ते से राहत दे सकती है राज्य सरकार। अब क्या क्या करेंगे ये, पहला पॉइंट देखें, दसवीं या बारहवीं या फिर दोनों परीक्षा मध्यप्रदेश के स्कूल से उत्तीर्ण करने का प्रावधान, ठीक है, तो एक तो ये प्रावधान हो गया। दूसरा है मूल निवासी को अनिवार्यता। तीसरा है तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की नौकरी में भर्तियों के लिए नया प्रावधान हो। चौथा पॉइंट है आवेदन के दिन पिछले पाँच या दस साल के नियमित मध्यप्रदेश में रहने का प्रमाण हो। इसके बाद पांचवा देखें, जिला रोजगार कार्यालय में पंजीयन अनिवार्य, तो ये अनिवार्य कर दिया जाएगा। और छठवां पॉइंट देखें, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड या एमपी पीएससी या दोनों की भर्ती परीक्षा में यह लागू हो सकता है, तो दोनों में लागू हो, क्योंकि आपके प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड को भी इस दायरे में और एमपी पीएससी को, तो ये भी एक है। सामान्य प्रशासन विभाग के अफसरों के मुताबिक, तो ये एक बात बताई गई है कि ये जो छह पॉइंट है इनको लागू किया जा सकता है, इस पे विचार विमर्श किया जाएगा। अब अन्य राज्यों में क्या प्रावधान है जहां का विश्लेषण किया गया है दोस्तों, इसमें देखें उत्तर प्रदेश पांच वर्ष से निरंतर वहां स्थायी तौर पर प्रदेश में रहने वाला इसका प्रमाण पत्र देना होता है। तो ये उत्तर प्रदेश में प्रावधान है कि पांच वर्ष से निरंतर वहां स्थायी तौर पर प्रदेश में रहने वाले को प्रमाण पत्र देना होता है। उत्तराखंड में क्या प्रावधान है दोस्तों, दसवीं कक्षा स्थानीय बोर्ड से उत्तीर्ण, यानी उत्तराखंड से जिन्होंने दसवीं की है वो वहीं से रहकर की है, उन्हें ही वहां पर उत्तीर्ण होना चाहिए, तभी वो फॉर्म फिल कर सकते हैं। उत्तराखंड में ये प्रावधान है। बिहार में क्या प्रावधान है, बारहवीं की परीक्षा में प्रदेश बोर्ड में उत्तीर्ण, तो बारहवीं वहीं से होना चाहिए, ये प्रावधान है। छत्तीसगढ़ में क्या है, मूल निवासियों को अनिवार्य, वहाँ का मूल निवासी है वही फॉर्म फिल कर सकता है। गुजरात में क्या है दोस्तों, गुजराती भाषा का ज्ञान अनिवार्य, तो जो गुजरात में है उन्हें गुजराती भाषा आएगी, तो गुजराती भाषा का ज्ञान अनिवार्य कर दिया। और महाराष्ट्र में मराठी अनिवार्य है। तो इस हिसाब से जो विभिन्न राज्य हैं उनका अवलोकन यहाँ पर किया गया है। अब इसका और जो विश्लेषण है वो पेज नंबर चार पर दिया गया है, उसे भी हम देख लेते हैं। इसमें दोस्तों एक वक्तव्य भी आया है, डॉक्टर श्री के एस तिवारी जो शिक्षाविद हैं, उन्होंने लिखा है कि राज्य सरकार का निर्णय उचित है, ग्रेड थ्री ग्रेड फोर के पदों के लिए मूल निवासी प्रमाण पत्र का प्रावधान किया जा सकता है। तो ये उन्होंने अपना एक वक्तव्य यहाँ पर रखा है। अब हम इसमें पेज नंबर जो चार पर दिया गया है उसका भी अवलोकन कर लेते हैं। तो दोस्तों ये पेज नंबर चार पर लिखा हुआ है, इसमें क्या दिया है, जिसकी शुरुआत चार हज़ार दो सौ उनहत्तर पुलिस कांस्टेबल के चयन से हो सकती है, यानी कि चार हज़ार दो सौ उनहत्तर जो पुलिस कांस्टेबल के पद निकलेंगे उन पर यह लागू किया जा सकता है। युवा प्राथमिक शिक्षक की भर्ती का भी युवा इंतजार कर रहे हैं, इसमें ही करीबन छह दशमलव पाँच लाख आवेदक हो सकते हैं। तो जो प्राथमिक यानी कि वर्ग तीन की भर्ती पर यदि लागू किया जाता है तो इसमें छह दशमलव पाँच लाख आवेदन हो चुके हैं। तो इसमें वो भी संभावना बताई गई है वर्ग तीन पर। और यहाँ तक आपकी पुरानी जो भर्तियाँ हैं वर्ग एक और वर्ग दो पर संभवतः उन पर यह लागू नहीं होगा, क्योंकि उसकी जो सिलेक्शन लिस्ट है वो अब बन चुकी है। और जो वर्ग तीन है दोस्तों उसकी अभी तक नियम क्लियर नहीं है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये आपकी जो वर्ग तीन है वो एक शर्त पूरी करती है। तो इसमें साफ लिखा है कि युवा प्राथमिक शिक्षक की भर्ती के युवा का भी इंतजार कर रहे हैं, तो इसमें यह लागू होता है कि नहीं होता अभी संशय बना हुआ है, तो इस पर कहना बहुत जल्दबाजी होगा। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखें, पहले भी हुई थी कोशिश, अब पहले भी ये कोशिश की जा चुकी है। जैसे दिग्विजय सिंह सरकार ने शासकीय नौकरियों के लिए दसवीं मध्यप्रदेश में होना अनिवार्य किया गया था, लेकिन इस आदेश पर रोक लगी गई। निजी भर्तियों की जरूर जरूर शिवराज सिंह जी की पूर्व में पचास फीसदी और पूर्व में कमलनाथ सरकार ने सत्तर फीसदी नौकरी का प्रावधान किया था जो लागू है। यानी कि निजी भर्तियों में तो ये लागू है, लेकिन गवर्नमेंट की जो भर्ती पर है वो पहले किया गया था। अब इसके बाद देखें, हमारी सरकार के फैसले पर रोक लगी थी। मुख्यमंत्री चौहान जी ने कोर्ट की अवमानना न करें, हमारी सरकार ने भी प्रदेश के स्थानीय लोगों को नौकरी दिए जाने का फैसला लिया था, लेकिन कोर्ट ने रोक लगा दी थी। इसलिए पहले Shri Shivraj Singh Chauhan कोर्ट में जाएं और रोक लगी हुई है उसे हटवाएं। तो ये भी एक बात कही गई कि पहले भी ये कोशिश कर चुके थे लेकिन रोक लग गई थी चूंकि, लेकिन अब एक अलग से नियम बनाया जा रहा है। अब आगे देखें जो लास्ट है, जो डॉक्टर श्री गोविंद सिंह जो पूर्व मंत्री मध्यप्रदेश के, उनका वक्तव्य था। और यहाँ पर जो पूर्व प्रमुख सचिव सामान्य प्रशासन विभाग है उनका वक्तव्य आया श्री मुक्तेश जी का। तो उन्होंने क्या लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है कि किसी भी राज्य में पचास फीसदी से अधिक आरक्षण ना हो। मेरे समय समय पर विभाग अलग अलग तर्क के साथ लाभ बढ़ाने की बात करते हैं। हमने सभी को यही लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट से बाहर नहीं जा सकते। अभी यदि घोषणा की गई है तो राज्य सरकार को कोई विकल्प देख रही होगी, लेकिन यह भी सही है कि किसी भी तरीके से मध्यप्रदेश के लोगों के लिए स्थान सुरक्षित करना इनकी श्रेणी में आएगा। तो ये भी एक बात कही गई है दोस्तों। तो कुल मिलाकर जो आगामी भर्ती है जो होने वाली है और उन पर ये चीज़ें लागू हो सकती हैं दोस्तों। तो I think आप मेरी बात को समझे होंगे और पूरे विश्लेषण को आपने गहराई के साथ समझ लिया होगा दोस्तों। तो ये एक वीडियो सूचना मात्र था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला, उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों।